सुप्रभात बच्चों, कक्षा चौथी, विषय हिंदी, उप विषय पाठ ग्यारह, क्रिया, व्याख्यान संख्या एक। प्यारे बच्चों, आज हम पाठ ग्यारह, क्रिया को पढ़ेंगे तथा पाठ से संबंधित मौखिक और लिखित प्रश्नों के उत्तर को जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का कार्य। पाठ ग्यारह, क्रिया। बच्चों, कुछ शब्दों से हमें ज्ञात होता है कि कौन सा कार्य हो रहा है। जैसे धोबी कपड़े धोता है, सुमन खाना खा रही है, पक्षी उड़ रहे हैं, पुलिस ने चोर को पकड़ लिया है। तो उपरोक्त वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। इन सब में कुछ न कुछ काम हो रहा है। जैसे धोता है मतलब कि धोना, खा रही है, खाना, उड़ रहे हैं, उड़ना, पकड़ लिया है, पकड़ना। ये शब्द धोबी, सुमन, पक्षी और पुलिस के काम के संबंध में बता रहे हैं, ये सभी क्रियाएँ हैं। तो बेटा क्रिया शब्द के बारे में जानने के लिए उसकी परिभाषा को जानते हैं कि क्रिया किसे कहते हैं। जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का पता चलता है, उन शब्दों को क्रिया कहते हैं। जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का पता चलता है, उन शब्दों को क्रिया कहते हैं। क्रिया दो प्रकार से होती है। नंबर एक, कुछ क्रियाएँ अपने आप स्वयं होती हैं, जैसे नदी का बहना, आंधी आना, तारे का टिमटिमाना और पेड़ पौधों का अपने आप बढ़ना। तो ये क्रियाएँ बेटा स्वयं होती हैं, यानी कि अपने आप होती हैं। और दूसरी क्रियाएँ कैसी होती हैं? कुछ क्रियाएँ की जाती हैं, जैसे खाना पकाना, नदी में तैरना, क्रिकेट खेलना और रात को सोना। ये क्रियाएँ की जाती हैं, यानी कि इसे हम करते हैं। विशेष बात है इसमें किसी भी वाक्य निर्माण में क्रिया का महत्वपूर्ण स्थान होता है और क्रिया के बिना कोई भी वाक्य पूरा नहीं होता, अर्थात अधूरा रहता है। यानी कि किसी भी वाक्य निर्माण में क्रिया का होना बेटा जरूरी है। क्रिया के बिना कोई भी वाक्य पूरा नहीं होगा, अर्थात अधूरा ही रहेगा। चलिए आगे पढ़ते देखिए तथा समझिए। नंबर एक, पिताजी कार, फिर खाली स्थान। दूसरा वाक्य दिया गया सोहन खाना और फिर खाली स्थान। तो उपरोक्त, उपर्युक्त दोनों वाक्य क्रिया के बिना अधूरे हैं, यानी कि अगर इसमें क्रिया हम नहीं लिखेंगे तो बेटा ये वाक्य अधूरे हैं। इसे भी जानें, क्रिया शब्द का रूप लिंग और वचन के आधार पर बदल जाता है। देखिए तथा समझिए कैसे बदलता है। क, लिंग के आधार पर क्रिया का रूप। घोड़ा घास चर रहा है, तो घोड़ा शब्द क्या है? पुल्लिंग है, तो क्रिया क्या प्रयोग हुई? रहा है। घोड़ा घास चर रहा है। अब यहाँ देखिए वाक्य दिया गया घोड़ी घास चर रही है, तो घोड़ी क्या है? स्त्रीलिंग है, और स्त्रीलिंग के साथ हमने क्या प्रयोग किया? रही है, यानी कि लिंग के आधार पर क्रिया का रूप बदलता है। हमें लिंग के आधार पर क्रिया का रूप रखना होता है। जैसे हमने इस वाक्य में पढ़ा कि घोड़ा घास चर रहा है और घोड़ी घास चर रही है। ख दिया गया वचन के आधार पर क्रिया का रूप। जैसे कि वाक्य दिया गया है, लड़का खेलता है, यानी कि एक वचन है, लड़का एक वचन है, लड़का खेलता है। दूसरा वाक्य देखिए दिया गया है, लड़के खेलते हैं। अब लड़के बहुवचन है तो क्रिया भी बहुवचन लगाई गई, लड़के खेलते हैं, लड़का खेलता है, लड़के खेलते हैं। तो इस प्रकार से बेटा हमने जाना कि लिंग के आधार पर क्रिया का रूप परिवर्तित होता है, वचन के आधार पर भी क्रिया का रूप परिवर्तित होता है, यानी कि बदल जाता है। अब चलिए क्रिया के भेद जानते हैं। बेटा कर्म की दृष्टि से क्रिया के दो भेद हैं। कर्म की दृष्टि से क्रिया के दो भेद हैं। देखिए, पहली दी गई है सकर्मक क्रिया और दूसरी दी गई है अकर्मक क्रिया, यानी क्रिया के कर्म की दृष्टि से क्रिया के दो भेद होते हैं। नंबर एक सकर्मक क्रिया और नंबर दो अकर्मक क्रिया। चलिए सकर्मक क्रिया के बारे में जानते हैं। चित्र दिए गए हैं, उनके नीचे वाक्य भी लिखे हुए हैं। चलिए पढ़ते हैं। देखिए, पहला वाक्य दिया गया है, किसान खेत जोत रहा है। किसान खेत जोत रहा है। दूसरा वाक्य पढ़ते हैं, सर्वेश विद्यालय जाता है। सर्वेश विद्यालय जाता है। तीसरा वाक्य दिया गया है, सुरेंद्र पुस्तक पढ़ता है। सुरेंद्र पुस्तक पढ़ता है। चौथा वाक्य पढ़ते हैं माता जी भोजन बना रही हैं। माता जी भोजन बना रही हैं। तो इन वाक्यों में खेत, विद्यालय, पुस्तक, भोजन शब्द कर्म है तथा जोत रहा है, जाता है, पढ़ता है, बना रही हैं, क्रिया है। यानी कि बेटा खेत, विद्यालय, पुस्तक, भोजन क्या है? कर्म है। और जोत रहा है, जाता है, पढ़ता है, बना रही है, ये सभी क्या है? क्रिया है। तो इन सभी क्रियाओं के कर्म हैं, इसलिए सकर्मक क्रियाएँ हैं। इन सभी क्रियाओं के कर्म हैं, इसलिए ये सकर्मक क्रिया है। चलिए सकर्मक क्रिया की परिभाषा को पढ़ते हैं कि जहाँ क्रिया का फल कर्म पर पड़े उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। जहाँ क्रिया का फल कर्म पर पड़े उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। पहचान कैसे करेंगे? देखिए बेटा, दिया गया है कि कोई क्रिया सकर्मक है या नहीं, इसे पहचानना सरल है। क्रिया से पहले क्या, कहाँ, किसे लगाकर प्रश्न करें। जैसे सर्वेश विद्यालय जाता है, ये वाक्य हमने पढ़ा था, तो इसमें अगर हम क्या कहाँ लगा देंगे तो हमें उत्तर मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे दिया गया है कि सर्वेश कहाँ जाता है, तो उत्तर हमें क्या मिल गया? उत्तर प्राप्त हुआ विद्यालय। सर्वेश विद्यालय जाता है, ये वाक्य हमने पढ़ा था।
और हमें पता करना था कि सकर्मक क्रिया है या नहीं तो हमने क्या लगा दिया इसमें? कहाँ लगा दिया। और हमें उत्तर भी मिल गया कि सर्वेश कहाँ जाता है? सर्वेश विद्यालय जाता है। तो इसका अभिप्राय यह है कि ये सकर्मक क्रिया है। देखिए यहाँ पर दिया गया है ना कि जहाँ क्रिया का फल कर्म पर पड़े उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। आपको अगर कभी भी सकर्मक क्रिया पहचाननी है तो उसके लिए क्या कर देंगे? उस वाक्य में क्या कहाँ लगा करके प्रश्न करेंगे। अगर आपको उत्तर मिल जाता है तो आप समझ जाइएगा कि यह सकर्मक क्रिया है। कुछ सकर्मक क्रियाएँ देखिए जानते हैं, जैसे पढ़ना, पीना, देखना, लिखना, काटना, तोड़ना, लेना, देना, उठाना, बनाना आदि, ये सकर्मक क्रियाएँ हैं। चलिए बेटा अब अकर्मक क्रिया के बारे में जानते हैं। देखिए चित्र के नीचे वाक्य दिए गए हैं। उमंग हंसता है, पीयूष लिखता है, अभिनव सोता है, दिनेश नहाता है। तो उपर्युक्त वाक्यों में हंसता है, लिखता है, सोता है, नहाता है, ये क्रिया शब्द हैं। इनके कर्म नहीं है, लेकिन इनके क्या नहीं है? कर्म नहीं है, इसीलिए ये अकर्मक क्रियाएँ हैं, यानी जहाँ क्रिया का फल कर्ता पर पड़ रहा है। चलिए अकर्मक क्रिया की परिभाषा को जानते हैं कि जहाँ क्रिया का फल कर्ता पर पड़े वहाँ अकर्मक क्रिया होती है। जहाँ क्रिया का फल कर्ता पर पड़े वहाँ अकर्मक क्रिया होती है। इसकी पहचान कैसे करेंगे? अकर्मक क्रिया की पहचान करने के लिए क्रिया से पहले क्या, कहाँ, किसे लगाकर प्रश्न करें। हमें क्या करना है? अगर हमें पहचान करनी है कि अकर्मक क्रिया है या नहीं है, इसके लिए क्या करना है? क्रिया से पहले क्या, कहाँ, किसे लगाकर हमें प्रश्न करना है। जैसे कि पीयूष लिखता है, तो पीयूष क्या लिखता है? उत्तर प्राप्त हुआ, पता नहीं क्या लिखता है, हमें नहीं पता चल रहा है ना कि पीयूष क्या लिखता है। तो प्रश्न का उत्तर नहीं से मिला है, इसका अभिप्राय है कि क्रिया का कर्म नहीं है, यह अकर्मक क्रिया है। आपको ध्यान रखना है कि आपको सकर्मक क्रिया या अकर्मक क्रिया का पता लगाने के लिए क्रिया से पहले क्या, कहाँ, किसे लगाकर प्रश्न करना है। अगर आपको उत्तर मिलता है तो सकर्मक क्रिया हो जाएगी और अगर आपको उत्तर नहीं मिलता है तो अकर्मक क्रिया हो जाएगी। ठीक है बेटा। कुछ अकर्मक क्रियाएं जानते हैं, जैसे कि आना, जाना, सोना, जागना, उठना, बैठना, चलना, भागना, निकलना, हंसना, रोना आदि। ये सभी अकर्मक क्रियाएं हैं, यानी कि आना, जाना, सोना, जागना, उठना, बैठना, चलना, भागना, निकलना, हंसना, होना आदि ये सभी अकर्मक क्रिया हैं। चलिए आओ दोहराएँ, एक बार पढ़ते हैं। देखिए बेटा, जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का पता चले उन्हें क्रिया कहते हैं। जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का पता चले उन्हें क्रिया कहते हैं। क्रिया दो प्रकार से होती है। नंबर एक, अपने आप होने वाली क्रिया और नंबर दो, की जाने वाली क्रिया जिसे हम करते हैं। रचना या कर्म की दृष्टि से क्रिया के दो भेद हैं, क अकर्मक क्रिया और ख सकर्मक क्रिया। तो जिन क्रियाओं का कर्म होता है वे सकर्मक क्रियाएँ कहलाती हैं। जिन क्रियाओं का कर्म होता है वे सकर्मक क्रियाएँ कहलाती हैं और जिन क्रियाओं का कर्म नहीं होता है वे अकर्मक क्रियाएँ कहलाती हैं। जिन क्रियाओं का कर्म नहीं होता है वे अकर्मक क्रियाएँ कहलाती हैं। तो इस प्रकार से बेटा हमने पाठ को पढ़ लिया। पाठ में हमने क्रिया की परिभाषा और क्रिया के प्रकार और रचना की दृष्टि से क्रिया के भेद जाने, अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया, और उनको पहचानने के तरीके को भी जाना। अब चलिए मौखिक प्रश्नों के उत्तर को जानते हैं। दिया गया निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। क्या कोई भी वाक्य क्रिया के बिना पूरा हो सकता है? कारण बताइए। तो बेटा, कोई भी वाक्य क्रिया के बिना पूरा नहीं हो सकता, यानी कि वो अधूरा रहता है। ठीक है। ख दिया गया अपने आप होने वाली दो क्रियाएँ बताइए, जैसे कि नदी का बहना, आंधी आना, है ना, पौधों का बड़ा होना, तो ये अपने आप होने वाली क्रियाएँ हैं। आप कोई और भी बता सकते हैं, आपको मैंने अभी इतने अच्छे तरीके से समझाया है, तो आप इन प्रश्नों के मौखिक उत्तर याद करेंगे। ठीक है, अब चलिए कक्षा कार्य को में हम लिखित प्रश्नों के उत्तर को जानते हैं। इसके लिए बेटा फॉर्मेट बनाएँगे, दिनांक लिखेंगे और उसके नीचे आज की दिनांक डालेंगे। पाठ ग्यारह, क्रिया, दिन के नीचे गिन दिन लिखेंगे, बीच में लिखेंगे कक्षा कार्य। प्रश्न एक दिया है मैंने, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। क, क्रिया किसे कहते हैं, परिभाषा लिखिए। चलिए बेटा इस प्रश्न का उत्तर जानते हैं कि जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का पता चले उन्हें क्रिया कहते हैं। जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का पता चले उन्हें क्रिया कहते हैं। ख देखिए दिया गया है, कर्म की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद हैं, नाम लिखिए। प्रश्न दिया गया है कि कर्म की दृष्टि से क्रिया के भेद कितने भेद हैं, नाम लिखिए। चलिए इसका उत्तर जानते हैं। तो बेटा कर्म की दृष्टि से क्रिया के दो भेद हैं, क अकर्मक क्रिया और ख सकर्मक क्रिया। कर्म की दृष्टि से क्रिया के दो भेद हैं, क अकर्मक क्रिया और ख सकर्मक क्रिया। ग देखिए दिया गया है अकर्मक और सकर्मक क्रिया में अंतर बताइए। प्रश्न दिया गया है कि अकर्मक और सकर्मक क्रिया में अंतर बताइए। चलिए इसके उत्तर को जानते हैं।
तो बेटा इसका उत्तर है, अकर्मक क्रिया में कर्म नहीं पाया जाता है, जबकि सकर्मक क्रिया में कर्म पाया जाता है। एक बार फिर से पढ़ते हैं कि अकर्मक क्रिया में कर्म नहीं पाया जाता है, जबकि सकर्मक क्रिया में कर्म पाया जाता है। तो इसका उदाहरण देखिए दिया गया है, पक्षी उड़ रहे हैं। और दूसरा उदाहरण दिया है मैंने, सीता पत्र लिख रही है। ठीक है तो इस प्रकार से आप इस कक्षा कार्य को ध्यानपूर्वक अपनी उत्तर पुस्तिका में करेंगे। अब चलिए आज का गृह कार्य। अब आज का गृह कार्य, प्यारे बच्चों, आज मैंने आपको गृह कार्य दिया है कि अनुपम हिंदी पाठ्य पुस्तक में पाठ 11 क्रिया से संबंधित पृष्ठ संख्या 59 60 करो। आपको इस कार्य को अपनी पुस्तिका में करना है, यानी कि अनुपम हिंदी व्याकरण पुस्तक में करना है। आप इस कार्य को ध्यानपूर्वक करेंगे। धन्यवाद।